इस वीडियो में हम आपको हिंदी के आठवें चैप्टर, जिसके शीर्षक का नाम है जित जित मैं निरखत हूँ, तो आज हम आपको इसी चैप्टर के बारे में बताएंगे और इस चैप्टर से संबंधित जितने सारे भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आपके बुक में दिए हुए हैं उन सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन को बारी बारी से एक एक करके देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको क्वेश्चन आंसर पर लेकर चलते हैं और आपको आगे बतलाते हैं। तो चलिए जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि वीडियो का अगला नोटिफिकेशन भी आपके पास पहुंच सके। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं लेखक का परिचय। तो लेखक के परिचय में हम जानेंगे कि सबसे पहले इस चैप्टर के लेखक कौन है। तो हम आपको बता दें कि यह जो चैप्टर है जित जित मैं निरखत हूँ, इस चैप्टर के लेखक हैं पंडित बिरजू महाराज। पंडित बिरजू महाराज इस चैप्टर के लेखक हैं, ध्यान रखिएगा। जित जित मैं निरखत हूँ चैप्टर के लेखक हैं पंडित बिरजू महाराज। उनका जन्म 4 फरवरी 1938 ईस्वी को हुआ था। ध्यान रखिएगा, उनका जन्म 4 फरवरी 1938 ईस्वी को लखनऊ के जफरीन अस्पताल में हुआ था। शुक्रवार का दिन था और सुबह 8 बजे बसंत पंचमी के एक दिन पहले उनका जन्म हुआ था। इन सारी बातों को आप ध्यान रखिएगा। 4 फरवरी 1938 ईस्वी को लखनऊ के जफरीन अस्पताल में शुक्रवार के दिन सुबह 8 बजे बसंत पंचमी के एक दिन पहले हुआ था। घर में वह आखिरी संतान थे तीन बहनों के बाद, मतलब उनसे बड़ी तीन और बहनें थी और वह घर में आखिरी संतान थे। चलिए उसके बाद हम लोग देखेंगे कि बिरजू महाराज की शादी 18 साल की उम्र में हो गई थी, मतलब जब वह 18 साल के थे तभी उनकी शादी हो गई थी। चलिए इसके बाद हम लोग देखेंगे पाठ का सारांश। जो यह चैप्टर है जित जित मैं निरखत हूँ, इसका सारांश देखेंगे, इस कहानी के शॉर्ट फॉर्म को देखेंगे जो कि आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पाठ का सारांश देखेंगे। तो पाठ का सारांश में कहता है कि जन्म मेरो लखनऊ के जफरीन अस्पताल में 1938 ईस्वी को 4 फरवरी को हुआ। ठीक है, यह हम आपको ऊपर में भी बता चुके। यह पंडित बिरजू महाराज अपने बारे में बतला रहे हैं कि जन्म मेरो लखनऊ के जफरीन अस्पताल में 1938 ईस्वी को 4 फरवरी को शुक्रवार के दिन सुबह 8 बजे हुआ। घर में आखिरी संतान तीन बहनों के बाद। 6 साल थी उम्र में मैं नवाब साहब को बहुत पसंद आ गया। ठीक है, नवाब साहब जो उनके गुरु थे उनको वह पसंद आ गए मात्र 6 साल की उम्र में ही, और वह 6 साल की उम्र से ही नवाब साहब के पास जाकर के नाच सीखने लगे। ठीक है, वह नवाब साहब के पास जा कर के नाचते थे 6 साल की उम्र से ही। वहाँ से फिर निर्मला जी के स्कूल में यहाँ दिल्ली में हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक में चले गए।
मतलब नवाब साहब के पास नाचने के बाद वह निर्मला जी के स्कूल में, जहां दिल्ली में हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक में चले गए। यहाँ दो तीन साल काम करते रहे। ये शायद तैतालीस की बात रही होगी, मतलब यह बात 1943 की रही होगी। यहाँ वह दो तीन साल काम किए होंगे। कहाँ? हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक में, ठीक है, हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक में वह दो तीन साल काम किए होंगे। जहाँ वह खुद नाचते तो पहले मुझे नचवाते थे। मतलब वह अपने गुरु जिनका नाम था नवाब साहब, ठीक है, तो जहाँ जहाँ नवाब साहब नाचते थे उनसे पहले, मतलब वह अपने से पहले पंडित बिरजू महाराज को नचवाते थे, ठीक है, और खूब जोरों से जमकर नाचता था। प्राइवेट प्रोग्राम जिसमें बाबूजी जाते थे, जौनपुर, मैनपुरी, कानपुर, देहरादून, कलकत्ता, बम्बई आदि, इनमें मुझे जरूर रखते थे। पहले इसलिए कलकत्ते में बहुत मज़ा आया, उसमें फर्स्ट प्राइज मिलने वाली थी, ठीक है, मतलब बिरजू महाराज को कलकत्ते में मज़ा आया क्योंकि कलकत्ता में उनको फर्स्ट प्राइज मिलने वाला था। उसमें शंभू महाराज चाचा जी और बाबूजी दोनों नाचे, ठीक है। यहाँ पर पंडित बिरजू महाराज बतला रहे हैं कि उसमें जो चाचा जी थे शंभू महाराज और हमारे बाबूजी दोनों उसमें नाचे, पर उसमें फर्स्ट प्राइज मुझे मिला, ठीक है। मतलब हमारे बाबूजी भी नाचे, चाचा जी भी नाचे, लेकिन उसमें जो सबसे पहला प्राइज था वह मुझे दिया गया। हाँ, साढ़े नौ साल की उम्र में बाबूजी की मृत्यु हो गई। मतलब पंडित बिरजू महाराज के बाबूजी की मृत्यु, उनके पिताजी की मृत्यु साढ़े नौ साल में हो गई। मुझे तालीम बाबूजी से ही मिला, पाँच देकर मैंने गंडा बंधवाया, ठीक है। तो सादृग मैं बाबूजी का हूँ, उनके मरते ही हम लोगों के बहुत खराब दिन शुरू हो गए। मतलब यहाँ पर बिरजू महाराज बतला रहे हैं कि जैसे ही बाबूजी की मृत्यु हुई, उनके मरने के बाद हम लोगों का खराब दिन शुरू हो गया। कानपुर में दो ढाई साल रहा। आर्या नगर में पच्चीस पच्चीस रुपए की दो ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया। यहाँ पर बिरजू महाराज नाचने के अलावा ट्यूशन पढ़ाने का भी काम करते थे, जिसके लिए उनको पच्चीस पच्चीस रुपया मिलता था। पचास रुपये में काम कर किसी तरह पढ़ता रहा मैं। पिताजी की मृत्यु के समय उनके श्राद्ध कर्म के लिए पैसे नहीं थे। दस दिन के अंदर मैंने दो प्रोग्राम किए। यहाँ पर बिरजू महाराज अपनी आर्थिक स्थिति को बतलाते हुए कहते हैं कि जब हमारे पिताजी की मृत्यु हुई तो उनके श्राद्ध काम क्रिया करने के लिए मेरे पास पैसे नहीं थे, और उसी दस दिन के अंदर में मैंने दो नाचने का प्रोग्राम किया। पाँच सौ रुपये इकट्ठा हुए तो दसवीं और तेरहवीं हो गई। मतलब दो प्रोग्राम किए, दो बार वह नाचे तो उसके लिए उनको पाँच सौ रुपया दिया गया, जिससे कि वह अपने पिताजी का श्राद्ध कर्म कर पाए। चलिए उसके बाद आता है कि चौदह साल का था तो संगीत भारती आया। जब वह चौदह साल के हो गए तो उस समय संगीत भारती आया। मैंने यहाँ साढ़े चार साल काम किया। संगीत भारती की कमाई से मैंने एक साइकिल खरीदी। जब वह संगीत भारती में काम करते थे तो वह साढ़े चार साल वहाँ काम किए और जिससे वह उनकी कमाई हुई उससे वह साइकिल खरीदे।
ठीक है, जो अभी भी मेरे पास है। बिरजू महाराज कहते हैं कि वह साइकिल आज भी मेरे पास है और उस साइकिल को मैं नहीं बेचता, क्योंकि उनकी पहली कमाई का पहला सामान था जिसे वह अपने हाथ से खरीदे थे। चलिए, खैर उसमें से रश्मि जी एक लड़की मिली थी, उन्हें पूरे मन से सिखाया। वो तालीम देखकर जो महाराज के यहाँ लड़कियाँ अट्रैक्ट हुई, क्योंकि तालीम जरा अच्छी थी मेरी। संगीत भारती के ज़माने में कलकत्ते में एक कॉन्फ्रेंस में नाचा हूँ। कलकत्ते की ऑडियंस ने मेरी बड़ी प्रशंसा की, इतनी की कि तमाम अखबारों में मैं छप गया एकदम। यहाँ पर बिरजू महाराज कहते हैं कि जब मैं कलकत्ता के एक कॉन्फ्रेंस में नाचा तो लोगों को मेरा नाचना इतना पसंद आया कि मैं वहाँ के अखबारों में छप गया। उसके बाद हरिदास स्वामी कॉन्फ्रेंस बम्बई ब्रज नारायण ने बुलाया। ठीक है, याद रखिएगा, हरिदास स्वामी कॉन्फ्रेंस बम्बई ब्रज नारायण ने बुलाया। मेरा प्रोग्राम बहुत अच्छा हुआ। उसके बाद से बम्बई, कलकत्ते, मद्रास आदि जगहों पर मेरा प्रोग्राम होने लगा। मतलब वह पंडित बिरजू महाराज बतलाते हैं कि जब मैं कलकत्ता में नाचा, मेरा नाम अखबारों में छप गया, उसके बाद से मेरी नाम बढ़ गई और उसके बाद से मैं बम्बई, कलकत्ते, मद्रास सभी जगह पर मैंने प्रोग्राम करना शुरू कर दिया। विदेश टूर में सबसे पहले रूस गए। अब वह कहते हैं कि इसके बाद मैं विदेश भी गया और विदेश में सबसे पहले मैं रूस गया। उसके बाद मैं Germany, Japan, Hong Kong, Laos, Burma आदि। मतलब वह विदेशों के बारे में चर्चा करते हुए कहते हैं कि हमने विदेश में रूस गया, जर्मनी गया, जापान गया, हांगकांग, लाओस और बर्मा भी पंडित बिरजू महाराज गए। चलिए, अम्मा को मैं सबसे बड़ा जज मानता हूँ। यहाँ पर पंडित बिरजू महाराज कहते हैं कि अम्मा को मैं सबसे बड़ा जज मानता हूँ। जब वह नाच देखती तो मैं पूछता था कि मैं कहीं गलती तो नहीं कर रहा हूँ, मतलब बाबूजी वाला ढंग है ना कि कहीं गड़बड़ी तो नहीं हो रही। मतलब पंडित बिरजू महाराज अपनी माताजी से पूछती थी कि मैं जब नाचता हूँ तो कहीं गड़बड़ तो नहीं हो रहा है, अपने बाबूजी वाला ढंग मुझ में है न। यही सब बात वह अपनी माताजी से पूछा करती थी। तो कहती, नहीं बेटा, उन्हीं की तस्वीर हो। जब वह अपनी माताजी से पूछती थी कि मैं अपनी बाबूजी की तरह नाच लेता हूँ तो उनकी माताजी कहती थी कि नहीं बेटा, बिल्कुल तुम उन्हीं की तस्वीर हो, मतलब बिल्कुल तुम उन्हीं के जैसा नाचते हो। तो चलिए, यहीं पर आपका कहानी का सारांश समाप्त हो जाता है। अब हम लोग आगे देखेंगे क्वेश्चन आंसर जो कि आपके बुक में दिए हुए हैं। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे इस चैप्टर का, जिसका नाम है जित जित मैं निरखत हूँ। तो देखिए, सबसे पहला नंबर क्वेश्चन कहता है कि लखनऊ और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध है। लखनऊ और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध है? तो देखिए, इसका उत्तर होगा कि लखनऊ में बिरजू महाराज का जन्म हुआ था और बहनों का जन्म रामपुर में हुआ था। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि लखनऊ और रामपुर से क्या संबंध है? तो लखनऊ में बिरजू महाराज का जन्म हुआ था और रामपुर में उनकी बहनों का जन्म हुआ था। रामपुर में बिरजू महाराज काफी दिन तक रहे थे, इसलिए यहाँ पर बिरजू महाराज का संबंध लखनऊ और रामपुर से है। ठीक है, अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि लखनऊ और रामपुर से बिरजू महाराज का क्या संबंध है, तो आपको बतलाना है कि लखनऊ में पंडित बिरजू महाराज का जन्म हुआ था और रामपुर में उनकी बहनों का जन्म हुआ था। और चूंकि उनकी बहन रामपुर में रहती थी, इसलिए पंडित बिरजू महाराज भी रामपुर में काफी दिन रहे थे। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, रामपुर के नवाब की नौकरी छूटने पर हनुमान जी को प्रसाद क्यों चढ़ाया? पंडित बिरजू महाराज के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि रामपुर के नवाब की नौकरी छूटने पर हनुमान जी को प्रसाद क्यों चढ़ाया? तो रामपुर के नवाब की नौकरी छूटने पर हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाया क्योंकि महाराज जी छह साल की उम्र में नवाब साहब के यहाँ नाचते थे। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, क्योंकि महाराज जी छह साल की उम्र में नवाब साहब के यहाँ नाचते थे। अम्मा परेशान थी, बाबूजी नौकरी छुड़ाने के लिए हनुमान जी की प्रसाद मंगाते थे। नौकरी से जान छूटी, इसलिए हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाया गया। ठीक है, कि चूंकि हनुमान जी को प्रसाद वह इसलिए चढ़ाए क्योंकि वह खुद नौकरी छोड़ना चाहते थे, लेकिन किसी कारणवश उनकी नौकरी नहीं छूट पा रही थी और जैसे ही नौकरी छूटी वह हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाए इस खुशी में कि उनकी नौकरी अब छूट गई थी। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, नृत्य की शिक्षा के लिए पहले पहल बिरजू महाराज किस संस्था से जुड़े और वहां किनके संपर्क में आए? ठीक है, तो क्वेश्चन को आप समझिएगा ध्यान से कि नृत्य की शिक्षा के लिए पहले पहले बिरजू महाराज किस संस्थान से जुड़े, मतलब सबसे पहले वह अपना एडमिशन कहाँ कराए और वह किनके संपर्क में आए। तो देखिए, सबसे पहले उन्होंने निर्मला जी के स्कूल में हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक से जुड़े। हम आपको कहानी के सारांश में भी बता चुके हैं कि सबसे पहले वह हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक से अपना सीखना शुरू किया। अपना एडमिशन वह सबसे पहले हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक में कराए। वहाँ वे कपिला जी, लीला कृपलानी जी आदि के संपर्क में आए। ठीक है, यहाँ पर दो नाम दिया हुआ है, पहला है कपिला जी और दूसरा है लीला कृपलानी जी। मतलब जब वह हिंदुस्तानी डांस म्यूजिक से जुड़े तो वहाँ दो लोगों के संपर्क में आए, जिसमें सबसे पहला नाम है कपिला जी और दूसरा नाम है लीला कृपलानी। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा देखेंगे, किनके साथ नाचते हुए बिरजू महाराज को पहली बार प्रथम पुरस्कार मिला? तो हम आपको कहानी के सारांश में भी बताए कि जब वह अपने चाचा शंभू महाराज और अपने बाबूजी के साथ नाच रहे थे तब उन तीनों में सबसे पहला पुरस्कार बिरजू महाराज को ही दिया गया। कहाँ नाच रहे थे? तो वह कलकत्ता में नाच रहे थे। तो चलिए इसका उत्तर होगा कि कलकत्ता में बिरजू महाराज को पहली बार प्रथम पुरस्कार मिला। इसमें उनके चाचा जी शंभू महाराज थे और उनके बाबूजी भी उनके साथ ही नाचे थे। ठीक है, चूंकि यह पूरा चैप्टर नाच पर ही आधारित है, क्योंकि पंडित बिरजू महाराज एक प्रकार का नृतक थे, वह नाचने का काम करते थे, इसलिए यह पूरा चैप्टर नाचने पर ही आधारित है। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा कि कलकत्ता में बिरजू महाराज को पहली बार प्रथम पुरस्कार मिला। इसमें शंभू महाराज उनके चाचा जी नाचे और उनके बाबूजी भी नाचे थे। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, बिरजू महाराज के गुरु कौन थे, उनका संक्षिप्त परिचय दें। बिरजू महाराज के गुरु कौन थे, उनका संक्षिप्त परिचय दें। तो बिरजू महाराज के गुरु उनके बाबूजी थे। वे अच्छे स्वभाव के थे, वे अपने दुख को व्यक्त नहीं करते थे, उन्हें कला से बेहद प्रेम था। ठीक है, चाहे कला किसी भी प्रकार का हो, उन्हें बेहद प्रेम था। ठीक है, उनके गुरु को मतलब बिरजू महाराज के गुरु को उनके कला से बहुत ज़्यादा प्रेम था। और उनका गुरु कौन थे? तो उनके गुरु खुद उनके बाबूजी ही थे। वे अच्छे स्वभाव के थे, वे दुख को व्यक्त नहीं करते थे, मतलब दुख को अपने अंदर छिपा करके रखते थे और उन्हें कला से बेहद प्रेम था। जब बिरजू महाराज साढ़े नौ साल के थे उसी समय बाबूजी की मृत्यु हो गई, मतलब उनके गुरुजी की मृत्यु हो गई, क्योंकि उनके गुरुजी और उनके बाबूजी दोनों एक ही आदमी थे। हम आपको यह बात बार-बार बतला रहे हैं। तो उनकी बाबूजी की मृत्यु हो गई और मृत्यु होने के बाद महाराज को तालीम बाबूजी ने ही दिया। ठीक है, उनकी मृत्यु जब हो गई तो उसके बाद उनकी तालीम बाबूजी ने ही दिया। चलिए, तो यहीं पर आपका पांचवा नंबर क्वेश्चन समाप्त होता है। अब हम लोग छठे नंबर क्वेश्चन को अगले वीडियो में देखेंगे। तो चलिए फिर हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। क्वेश्चन नंबर छः के आगे जितने सारे भी क्वेश्चन हैं सभी को आपको हम अगले वीडियो में बताएंगे। तो चलिए अगले वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जैसे ही हम अगला वीडियो अपलोड करें आपके मोबाइल पर उसका नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।